ये बजेट, more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई सम्भावनाओं से भराव हुआ और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का इस बजेट का एक महत्वप्रण पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पक्ता घर हो, नल से जलाता हो, उसके पास साउचाले हो, गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनी इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पाहड़ी छेत्र है, हिमालय का पुरा पट्टा जहां जीवन आसान बने, वहां से पलायन ना हो, इसे ध्यान में रखते विए भी नई गोशना की गई है हिमाचल, उत्राखन, जमु किश्मीर, नौर्थ इस्ट, ऐसे एक छेत्रों के लिए पहली बार देश में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आदुनिक भवस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ती गाव है, बॉर्डर के गाव है, जिसका वाइबरंट होना जरूरी है, जो देश की सिकुरिटी के लिए भी आवश्रक्ता हैं, उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिममगा, इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को पोच्छान दिया जाएगा इससे मां गंगा की सफाई का जो अभियान है, उसमें मां गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सबाद दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसपर किये जा रहे हैं डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्ट्री को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्म दिर्भात्रा की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपे के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे मैं वित्वंत्री निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ